हर्याना राजे नार्कोटिक कंट्रोल ब्यूरो के अतिरिक्त पुलिस महार निदेशक ओम परकास सिंग साहाब के दिशा निदेश एवं मार्ग दर्शन और पुलिस अधिक्षक शेशांग कुमार सावन के अदेश अनुसार ब्यूरो के जागरुपता कार्यकरम एवं पुनर वार्ज परभारी उपनी रक्षक दोक्र अशोक कुमार वर्मा साइकल पर सवार होकर हर्याना के गाउं गाउं तक जाकर नशा मुक्ती के संदेश दे रहे हैं इसी कड़ी में वे आज नया बस्तेंड अड़े पर पहुँचे और हर्याना रज्ज परिवान कुरुक्षेत्र में चालक प्रशिक्षन प्राप्त करने वाले प्रशिक्षन आर्थियों को नशे से दूर रहने के लिए जागरुप किया ब्यूरे के उपनी रक्षिक डोक्टर अशोक कुमार वर्मा ने बस अड़े पर आने जाने वाले लोगों को इकत्रित कर अन्यप्राशिक्षन आर्थियों के साथ नशे से दूर रहने को जागरुप करते हुए कहा समाज में बढ़ रही नशे की प्रवतिक से प्रतेक व्यक्ति को सावधान रहनी की अवशत्ता है आज हमारे चारो ओर नशे का बोल बाला है से बे हमें सब को मिलकर नशा मुक्त हर्याना और नशा मुक्त भारत को बनाने में सहयोग करना होगा उन्होंने एक उधारण देते हुए कहा कि कोई ये ना सोचे कि पडोसी के घर में आग लगी है तो मुझे क्या बस इससे क्या परविचार करें ये हिस्तिति आज समाज में नशे की बन चुके है यदि कोई आप पास वह व्यक्ति कोई नशा करता है तो इसका परभाव हम तक अवश्य पहुच जाता है इसलिए हमें सचेत रहने के अवश्यत्ता है हर्याना सरकार हर्याना पुलिस और हर्याना राजे नार्कोटिक सेल रहने के लिए जागरुक किया जा रहा है उन्होंने आगे कहा कि नशे के कारण यूवा समय से पूर्व बुढ़े हो रहे हैं नशे के अनिक दुष्प्रभाव का बढ़न करते हो नहीं कहा कि इस समच्चा से निपटने के लिए अंतराश्य स्तर पर भी सभी देश एक दू पूल रहा है इसके पीछे का कारण है अज्ञानता आशिक्षा दिरोज़दारी अबसाद तनाव इच्छाओं की पूर्ती ना होना शीग्रता से उचाई छूने का प्रियास और देश के विरुद शडियंतर आधी अनेक कारण है हरियाना सरकार नशामुक्त हरियाना के लिए कृत संकल्प है हरियाना राज्य नार्कोटिक कंट्रोल ब्यूरो का गठन इस आश्या से ही किया गया है कि जो हरियाना राज्य को नशामुक्त कराने के लिए दो परकार से कारिय कर रहा है प्रतम अपराधियों को सलाकों के पी नशा मुक्ती के लिए स्तंपर्ख करें कार्यक्राम के अंत में सभी ने एक स्वर में प्रतिज्य की कि वे जीवन में किसी भी परकार का कोई नशा नहीं करेंगे सबसर पर चालक प्रशिक्षिन के परभारी सुरेंद्र कुमार विशेश रूप से उपस्तित रहें